नमस्कार, मैं हूँ लालचंद सोनी। aajsubahtimes में आप सभी का स्वागत है। आज हम आपको वह कहानी बताएँगे जो गरीबों की असली मसीहा श्रवण कुमार गुलाबी बाग डीडीए कॉलोनी में दिल्ली में रहते हैं और बेसहारा विकलांग गरीबों की विशेष मदद करने में आगे ही नहीं सबसे आगे रहते हैं। वहीं पर आजकल आप जान सकते हैं कोरोना वायरस जिस तरह से आप देख रहे हैं एक महामारी का रूप पूरे दुनिया में ले रखा है। आज पूरी दुनिया संकट से पीड़ित है। वहीं पर दूसरे एक दूसरे व्यक्तियों की मानवता की खात्मा होती जा रही है और उसे बचाने के लिए श्रवण कुमार सामाजिक कार्य करते हुए श्रवण कुमार ने इंसान की पीड़ा को भली भांति समझते हुए उन्होंने गुलाबी बाग कॉलोनी दिल्ली से रोडों पर और कॉलोनियों में भंडारा करना सोचने के लिए और एक दूसरे की व्यक्ति की जो है भूख प्यास देखते हुए उन्होंने जो है भंडारा किए और मदद करने की विशेष पहलू किए। सामाजिक अस्तित्व को बढ़ाने और इंसान इंसान की मानवता की पीड़ा को समझते हुए श्रवण कुमार ने अपनी कॉलोनियों के आसपास और पड़ोसियों को जान पहचान के सभी लोगों को मदद के लिए हर संभव हमेशा तैयार रहते हैं। इनका जीवन ही बहुत ही सरल और इंसान और सामाजिक मानवता का सबसे बड़ा श्रेय जाता है। जिस तरह से श्रवण कुमार यह पहलू करते हुए अपने कुछ साथियों को ले लेकर चलते हुए और दिल्ली के कॉलोनियों में कोई भूखा न सोए, इसलिए यह श्रवण कुमार ने यह पहल करते हुए लोगों को या रोडों पर बांटते हुए नजर आ रहे हैं। श्रवण कुमार का जीवन ही एक सरल और सामाजिक अस्तित्व को और आगे बढ़ाने के लिए प्यार मोहब्बत का एक अलग इंसानियत इंसानियत का भाव रखते हुए श्रवण कुमार ने यह कदम उठाए हैं। कुछ अपने साथियों के साथ इन्होंने जो है टीम तैयार किए और इन्होंने एक भली भांति इसे कार्य करते हुए लोगों को एक अच्छा पहलू करते दिखा रहे हैं। और आप जान सकते हैं कि जिस तरह से आप भूखे प्यासे लोग हैं और इस समय जो है लोगों को खाना नसीब हो रहा है या नहीं हो रहा है, इसे देखते हुए आज कॉलोनियों में लोगों को एक अलग रुतबा जिस तरह से दिखा रहे हैं श्रवण कुमार जी, या एक अलग मिसाल कायम करती है। और इसे देखते हुए आज कोरोना वायरस से आ, आप सभी सावधान रहिए और सावधानी ही सबसे बड़ी हमारी जीवन है। और आप बाहर निकल रहे हैं तो आप घर में प्रवेश करने से पहले आप सैनिटाइज करें अपने हाथ को इन्हें डिटॉल से और आप जो है पैर को भी धुल लें, क्योंकि जो आप बाहर निकलते हैं बैक्टीरिया घर में न प्रवेश करे, इसलिए आप यह कदम ज़रूर से ज़रूर उठाइए। और सरकार के हर एडवाइजरी को आप विशेष तौर से आप देखते रहिए और सरकार की पहलुओं को विशेष तौर से गौर करने की और उसे अपने आप में लागू करने की ज़रूरत है, सख्त ज़रूरत है। और आप सामाजिक अस्तित्व को और बढ़ाइए और समाज और इंसान इंसान का ही काम आता है, दुख दर्द में ही काम आता है। तो इसे देखते हुए श्रवण कुमार ने विशेष पहलू और जागरूकता का विशेष कार्य किए हैं। इसे आप देख सकते हैं कि जिस तरह से लगातार ये श्रवण कुमार जी यह कार्य कर रहे हैं और पीड़ा आज जिस तरह से पूरे दुनिया में या कोरोना वायरस का पीड़ा जो है आज पूरे दुनिया में फैली हुई है और इसे मैं कह सकता हूँ कि ये बहुत ही अच्छी पहलू है कि लोग जो पैसे नहीं हैं या भूखे हैं, प्यासे हैं, उन्हें खिलाने में कितनी मदद और कितनी सहायता, ये बहुत बड़ी अपने आप में बहुत बड़ी वो है प्रो, प्रोग्रेस है कि इस तरह के सोचने वाले हमारे पृथ्वी पर अभी हैं और रहने चाहिए, क्योंकि सोचना एक मानवता का सबसे बड़ा भाव है। और यदि किसी के ऊपर पीड़ा पहुँचा है, किसी आज पूरे दुनिया के ऊपर पीड़ा पहुँची है, तो इस तरह के मदद करना, एक दूसरे दूसरे का भूख प्यास मिटाना सबसे बड़ी पुण्य और सबसे बड़ा विश्वास का काम होता है। मानवता आज जिंदा है और मानवता हमेशा जिंदा रहना चाहिए। जिस तरह से श्रवण कुमार ने इंसानियत का भाव करते हुए इन्होंने और भी aajsubahtimes को बताया कि मैं और भी अच्छा कदम उठाने जा रहा हूं और लगातार हम लोग जो है रोटियां पैक करेंगे और घरों में वितरित करेंगे। रोड पर जो जा रहे हैं, जो भूखे प्यासे हैं, हम उन्हें भी खिलाने के लिए तत्पर खड़े रहेंगे। या देखिए देखिए सामाजिक अस्तित्व का अलग अंदाज जब दिखाई देता है तो लोगों में एक पहल जागती है, एक हिम्मत जागती है, एक साहस जागती है। अच्छा काम करने वाले हमेशा जो है अच्छे ही उन्नति की तरफ जाते हैं, अच्छे ही भावना। मैं आपसे किसी मुद्दों के साथ जल्द मिलेंगे, तब तक आप अपना ख्याल, परिवार का ख्याल, देश का ख्याल रखिए और मेरे भावनाओं को समझिए। बाय बाय, जय हिंद।
बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ, देश बचाओ और पेड़ लगाओ। अधिक से अधिक पेड़ लगाइए, अपने जीवन में सुखा सुख जीवन पाइए। जय हिंद।
नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक करें और आइकॉन को जरूर दबाएं ताकि आने वाले वीडियो को आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। धन्यवाद।